Good morning students, welcome to CCS and today we will learn about testis, ovary and different type of endocrine hormones Students, आज के इस वीडियो में आम अभी endocrine glands के बारे में पढ़ेंगे आप इनके पहले वाले कई वीडियो में different तरह के endocrine glands के बारे में अच्छे तरीके से पढ़े होंगे और उनको समझे होंगे इस्टुडेंड्स उसी endocrine glands में कुछ और भी endocrine glands होते हैं जिनको हम पढ़ेंगे आज के इस वीडियो में students जो और जितने भी different endocrine glands होते हैं वो सारे हम आज के इस वीडियो में पढ़ेंगे Students, इनके पहले वाले कई वीडियोज में आप इंडोक्राइन ग्लैंड से उडिफरेंट तरह के इंडोक्राइन ग्लैंड जैसे की Hypothalmas, Pituitary Gland, Thymus Gland, Parathyroid Gland, Pancreas, Adrenal Gland ऐसे कई मेजर इंडोक्राइन ग्लैंड के बारे में किये होंगे, different तरह के उनके related hormones के बारे में, उस hormones के functions के बारे में, उनसे होने वाले disorders के बारे में Students, कुछ और, जैसे 2-3 और इंडोक्राइन ग्लैंड होते हैं, जिनकों आज के इस वीडियो में हम cover करेंगे और, इन सारे इंडोक्राइन ग्लैंड को अच्छे तरीके से note करना होगा, और अच्छे तरीके से learn करना होगा Students, तो आज इस वीडियो में हम first discuss करेंगे, इंडोक्राइन ग्लैंड के इस टेस्टिस वो टेस्टीस होता है, टेस्टीस भी हर्मों सीक्रीट करता है, अभी हम यह सारी बाते पढ़ेंगे, लेकिन कुछ कॉंसेप्ट पढ़ेंगे, कि जो टेस्टीस होते हैं, वो मेल में मेल गोनाड को बोलते हैं, या हम ऐसे बोल सकते हैं, कि टेस्टीस इज प्राइमरी सेक्स ओ यह सारी बाते भी हम पड़ेंगे, student primary sex organ, mermaid sex organ को बोलते हैं, जो gamits, gamits का भी synthesis करते हैं, और hormones का भी secretion करते हैं, तो जो testis as students, वो male gamit का formation करता हैं, जिसको sperm कहते हैं, इस पर metogenesis एक प्रोसेस होता है टेस्टीज में, सैमनी फेरस टिब्यूल्स में, तो जिसके तूरू स्परम का फार्मेशन होता है, और टेस्टीज सेक्स हार्मोन्स का भी सिक्रीशन करता है, जिनको टेस्टोस्टुरॉन कहते हैं, इस वज़े से टेस्टीज को प्राइमरी से सौर्गन कहते हैं, यह सारी बाते स्टूर्ट इंपोर्टेंट है, आप स्क्रीन पर कुछ पॉइंस देख रहे हैं, और फीगर भी देख पार है, यह सारे फीगर और इनके नेमिंग बहुत इंपोर्टेंट है, लोकेशन की बात करें, तो प्रजेंट इन स्क्रोटल सैक, आ स्क्रोटम कहते हैं, या जिनको स्क्रोटल सैक का जाता है, उसी में टेस्टीस होता है, यह भी हम बात आगे पढ़ेंगे, कि टेस्टीस का लोकेशन क्यों स्क्रोटल सैक में होता है, क्योंकि वहां का टमपरेचर हमारे बोडी के टमपरेचर से 2.5 डेगरी सलसियस कम होता है और यह एक ideal temperature होता है sperm के formation के लिए spermatogenesis के लिए तो student बात करते हैं location की तो present in scrotal sac outside the abdomen testis perform dual functions as a primary sex organ as well as an endocrine gland endocrine gland जो होते हैं वो भी testis के work करता है student आप यहां से figure भी देख पारें semi-ferous tubule यह testis में होती है testis में highly coiled की तरह structures होते हैं जिनको semi-ferous tubules कहते हैं इसी semi-ferous tubules में spermatogenesis यानि sperm का formation होता है इसी semi-ferous tubules के बीच में कुछ cells पाए जाते हैं जिनको interstitial cells कहते हैं ladic नाम के scientist इसको describe किये थे इस वज़े से इनको ladic cells भी कहा जाता है यही ladic cells या interstitial cells जो होते हैं student वो hormones secret करते हैं testosterone testosterone इस hormones का function क्या होता है कि male में secondary sexual character को grow कराता है secondary sexual character का मतलब जब कोई male puberty के time आते हैं onset of puberty reaching the age of elderosens जिनको बोलते हैं तो उनके body में physical appearance में mental appearance, physical appearance या इनके body growth, development, voice change ऐसे different तरह के secondary sexual characters होते हैं जो इसी hormones के action में या इसी hormones के influence में होते हैं हम कुछ points स्क्रीन पर भी पढ़ेंगे students composed of seminiferous tubules and interstitial tissue latic cell और interstitial cell ये दो seminiferous tubules के बीच में पाए जाते हैं produce hormones called androgens androgens होते हैं उन्हीं को mainly testosterone कहते हैं during puberty student puberty भी अभी हम बात पढ़ेंगे puberty वह age को बोलते हैं जिसमें कोई भी boy है या कोई भी girl है हम कहते हैं कि body become capable to reproduction reproduction के लिए body capable होना या appearance of adultness character जैसे हम childhood से adulthood की तरफ प्रवेश करते हैं तो time period को adolescence कहते हैं puberty कहते हैं teenage कहते हैं तो ये सब बाते दीवर्ण अपने mind में रखते हुए हम पढ़ेंगे during puberty testosterone help to bring about the following physical changes that turn a body into an adult male वो कौन कौन से features होते हैं increase in muscles, mass and strength increase in height growth of facial and pubic hair deep deep painting जिनको बोलते हैं कि voice become deeper voice जो होता है वो भारी हो जाता है मेल में deep painting of voice male hair pattern sperm protection जिनको spermatogenesis कहते हैं ये सारी student बात था अब next बात करते हैं student ovary ovary जो होते हैं student ये female का primary sex organ है इनको primary sex organ of female बोलते हैं कोकि ये ovum female gamit ovum ovah का formation करते हैं और साथी साथ female sex hormones का भी secretion करते हैं जिनको estrogen and progesterone कहते हैं इनका location की बात करें तो ये pair of ovaries one pair present होता figure में भी देख रहा है in the lower abdomen of the female it is primary sex organ which produce ovum and during each menstruation cycle अभी ये सारी features पढ़ेंगे student it produce two group steroid hormones estrogen and progesterone estrogen और progesterone के function आप इस screen पे देख रहा है student ये दोनो important hormones होते हैं इनके function को note करना चाहिए ये दोनो hormones भी female में at a time of puberty secondary sexual character को ग्रो कराते हैं जिस प्रकार male में adultness characters आते हैं puberty के time उसी प्रकार females body में उनके physical changes में physical appearance के बारे में कई सारे changes दिखाई पढ़ते हैं female में भी at a time of puberty तो वो भी सारे secondary sexual characters कहलाते हैं जो की female में estrogen and progesterone hormones के influence में होते हैं आप यहां से estrogen and progesterone hormones है students ये आप इसक्रीन पर जो functions देख रहा हैं आप यहां से इनको note करके कर लिए सकते हैं सारे important और easy function लिखे हुए आप peach high जिनको पह बोलते हैं peachness, memory gland development, oogenesis ovum का production होना ये सारी features लिखी हुई है student कई ऐसे भी होते हैं hormones जो की different तरह की organs के दोरा secret किये जाते हैं hormones, hormones of heart, kidney and GI tract GI tract पोलते हैं gastrointestinal tract stomach का पाठ है atrial wall of the heart ये भी hormone secret करता है ये इनको अट्रियल नेट्री पीरियल ये एनफ कहते हैं इनके hormones को common word में नेट्रियूरेटिक हर्मोंस फैक्टर बोलते हैं atrial natriuretic factor ये भी hormones होता है ये blood pressure को decrease करता है agesta glomerular cell of kidney ये भी hormones secret करते हैं ये सारी features लिखा हुआ है RBC के formation में gastrointestinal tract stomach को बोलते हैं gastrin, secretin, colistocyanin gastrin inhibitory peptide ये सब hormones secret करते हैं student यहां से भी आप कुछ points को note कर सकते हैं कि hormones of GI tract gastrointestinal tract जो hormones secret करते हैं उनको gastrin, gastrin, gastrin gland stimulate secretion करता है hydrochloric acid और pepsinogen secretin, colistocyanin, CECA कहते हैं और gastrin inhibitory peptide GIP inhibit gastrin, यहां से नोट करके हैं आप इनको लिख सकते हैं student functions हैं सारे तो students यह सारे यहां से आप नोट करके अच्छे तरीके से learn कर सकते हैं student आज किस वीडियो में जो और different तरह के endocrine glands थे उनको हम पूरी तरीके से अच्छे तरीके से पढ़ लिए student जितने endocrine glands होते हैं लगबग आज किस वीडियो में पूरी तरीके से complete हो गए अब next वीडियो में हम इसके आगे के topic को पढ़ेंगे student जितने तरह के endocrine glands हम पढ़ें आप इस क्रीन के सारे points को अच्छे से नोट कर लेंगे और उनको अच्छे तरीके से learn करेंगे ये सारे important functions होते हैं सारे endocrine glands जो हम पढ़ें वो most important है student इनको अच्छे तरीके से learn करेंगे आज किस वीडियो में इतना आई फिर next वीडियो में इसके आगे continue करेंगे और इसके आगे पढ़ने की पढ़ेंगे student इनको अच्छे से नोट कर लेंगे आज किस वीडियो में इतना आई thank you